हाय मेरे फूडी लवर फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आई होप अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ बाउल केक की रेसिपी, बाउल tutti frutti cake की रेसिपी, जिसे हम सिर्फ 30 सेकंड के अंदर बनाकर तैयार करेंगे। बस दोस्तों, इतना कहूँगी कि वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और टाइम वेस्ट किए बिना वीडियो शुरू करते हैं। Let's see. तो दोस्तों, जैसा आज मैं बना रही हूँ one bowlcake, तो उसके लिए मैंने एक बड़ी कटोरी ले ली है। इसमें डालूंगी मैं दो चम्मच दही और साथ में डालूंगी दो चम्मच ऑलिव ऑयल। आप किसी भी ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हैं, बस ध्यान रखें कि मस्टर्ड ऑयल का इस्तेमाल ना करें। और अब इसमें दो चम्मच तेल डालने के बाद इसे में हम डालेंगे चार चम्मच पिसी हुई चीनी। तो चीनी डालने के बाद इन तीनों चीज़ों को हम एक बार अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो दोस्तों, आज जो केक मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ ये सिर्फ तीस सेकंड में बनके तैयार होगा। और सबसे अच्छी खास बात ये है कि जब भी आपका मीठा खाने का मन हो, झटपट से आप इसे बना के खा सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें बहुत अच्छे से मिक्स हो गई है। अब इसमें हम थोड़ा सा डाल देंगे फ्लेवर के लिए वनीला एसेंस और एक बार फिर से थोड़ा मिक्स कर देंगे। तो फ्रेंड्स, ये वनीला फ्लेवर वाला tutti frutti cake बनके तैयार होगा। बस लास्ट तक जुड़े रहिएगा, क्योंकि कोई भी स्टेप अगर मिस किया तो थर्टी सेकेंड में केक कैसे बनेगा आपको समझ नहीं आएगा। अब इसमें हम डाल देंगे चार चम्मच रूम टेम्परेचर वाला दूध और दूध डालने के बाद भी एक बार जल्दी से इसे मिक्स कर देंगे। अब इसमें हम डालेंगे मैदा। मैदा मैंने छान के रखा हुआ है। जब भी आप केक बनाएं तो पहले से उसे छान के रख लें कि उसमें कोई नॉट ना हो। तो ये मैंने इसमें डाल दिए हैं चार चम्मच मैदा और साथ में इसमें डालेंगे हम छोटी स्पून से बेकिंग पाउडर और पिंच ऑफ डालेंगे इसमें हम बेकिंग सोडा, जिससे कि हमारा केक बहुत ही अच्छा स्पंज बनके तैयार होगा। और साथ में जैसा मैंने कहा कि आज बन रहा है tutti frutti cake, तो ये है मेरे पास tutti frutti रेड कलर की। आपके पास जिस कलर की हो वो इसमें डाल सकते हैं। और डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो फ्रेंड्स, जैसा मैंने कहा कि इसमें थोड़ा सा दूध बाद में डलेगा, तो अभी इसमें दो चम्मच दूध की कमी मुझे लग रही है क्योंकि बैटर अभी थोड़ा सा गाढ़ा है। तो इसमें मैं आइडिया से डाल दे रही हूँ ये दो चम्मच दूध। और दूध डालने के बाद इसे एक बार फिर से अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो फ्रेंड्स, ये बहुत ही अच्छा स्मूथ बैटर हमारा केक का बनके तैयार हो गया है, जैसा कि आप लोगों को दिख रहा होगा।
और ये केक आज बनेगा माइक्रोवेव में। तो मैंने माइक्रोवेव को पहले ही प्रीहीट कर दिया है और इधर हमारा केक का बैटर भी तैयार हो गया है। इसे हम स्पून से एक लेवल में कर देंगे और ऊपर से थोड़े से और हम इसमें डाल देंगे tutti frutti, जो दिखने में भी सुंदर लगेंगे और खाने में तो केक और ज़्यादा अच्छा लगने ही वाला है। बस माइक्रोवेव में डालने से पहले इसे एक बार आप अच्छे से टैप कर दें, जिससे कि इसमें कोई भी एयर बबल हो तो वो निकल जाए। तो अब केक पूरी तरह से माइक्रोवेव में जाने के लिए तैयार है। तो ये मैंने इसे 30 सेकेंड पे ऑन कर दिया है और आज जो केक बन रहा है वो माइक्रोवेव के नॉर्मल मोड पे बन रहा है। तो मैं अब इसे मैंने केक को अंदर रख दिया बनने के लिए। आपको दिख रहा होगा कि 18 सेकंड पे आ चुकी है हमारी निडल और अब 17, 16, 15 इस तरह करते करते पूरे 30 सेकंड्स में हमारा वनीला tutti frutti Cake बनके हो जाएगा तैयार। तो ये हो चुकी है एक और अब इसे निकाल दिया हमने बाहर। तो दोस्तों आपको दिख रहा है ना कितने अच्छे से बन चुका है और केक ने साइड भी छोड़ दी है। अब इसे हम बाहर निकाल लेते हैं। तो हमारा tutti frutti Cake बन के हो गया तैयार। मैं आपको दिखाती हूँ कि ये बना या नहीं बना। इसे पहचान करने का सबसे अच्छा तरीका है कि आप कोई भी नाइफ़ या टूथपिक कुछ भी इसके अंदर डाल के देखिए, अगर वो इस तरह से क्लीन निकलती है तो आपका केक बिल्कुल तैयार है। तो दोस्तों हमारा तो tutti frutti Cake बन के हो गया तैयार खाने के लिए। मैं चलती हूँ, फिर मिलूंगी अगली वीडियो में। Bye bye, see you, take care, enjoy Geeta Singh recipes.